स्वागत अब गामारी यूट्यूब चैनल में इस वीडियो में देखेंगे नाइन क्लास का साइन्स का चेप्टर 7 का पार्ट 3 है ना जन्तु जगत एनिमल किंडम इसे पहले के पार्ट में हमने पादप जगत देखा था और इसे भी पार्ट में और तीन जगत जो था मोनेरा पुराटिष्टा फंजाई ये पार्ट में देखे थे दूसरा पार्ट में पादप जगत के बारे में डिटेल से पढ़े थे प्लांट किंडम पढ़े थे आज पढ़ेंगे एनिमल किंडम याने कि जन्तु झगत तो जन्तु जंथा जीव जन्तु झगतं में हम लोग सब में जीव जाएगा ज आज देखागिए में बहु कोसी जीव तो इसमें क्या फर्क है कि इसके कोशिका में कोशिका भीति नहीं होता है जनतु जगतवला में जितना भी आएगा इस सब कोशिका भीति नहीं होगा परकास संसलेशन नहीं होता है ठीक है परकास संसलेशन नहीं होता है जन्तुम में और यह एक लिख सकते हैं विशम पोसी है विशम पोसी मतलों समझ माता है जो दूसरे पराश्रित होता है अपना भोजन खुद स्वयम नहीं बना सकता है दूसरे पर जो आश्रित होता है उसक में खास्यत रहाएगा कि यह बहुत सारा जगत आता है यानि बहुत सारा और भी इसके नीचे का डिवीजन है गुरूब है इस जनतु जगत में बहुत सारे जीव का अलग-अलग गुरूब आता है जिसको फाइलम कहाते है ठीकर फाइलम परिफेरा फाइलम परिफेरा पढ़ना है फाइलम सिलेंटरेटा पढ़ना है फाइलम पिलेंटी हेलमेंथीज और एसकेलमेंथीज पढ़ना है उसके बाद एनिलीडा पढ़ना है उसके बाद अर्थोपोडा फिर मोलास्का उसके यह सारे गुरूब को यह सारे फाइलम को यहां पर अध्यान करना है ठीक है तो एक के करके सभी को देखते हैं ठीक है नाम थोड़ा डेंजर डेंजर है दो चार बार दस बर पढ़के और नाम को गुशिश कर दियेगा याद करने का पोरीफेरा सिलेंट्रेटा प्लेटी हलमे प्लेट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रें इंगलीज हिंदी दोनों नाम एक है ना इसलिए कोई दिकत नहीं इंगलीश में भी होगा नहीं दिम्हें भी है वह फाइलम पॉरीफेरा तो यह फाइलम पॉरीफेरा इसमें जो आएगा आज जैसे का आपको चीतर वी यहां पर दिख रहा होगा बहुत को सिक शुरू ही बत कोउचिकाओं का गूरुप उत्तक नहीं होता है हाटना तो अ मिले उत्फिक का निर्मान नहीं होता है इस़लिए येक ऐसा कोषिक के अस्तर की अस्तर की तक नहीं होगा इसमें में कोषिक अस्तर की ज्यूं कोषिक ऐस्तर अचल जनतु है तो अचल माने चल नहीं सकता है, कहीं लटकल उटकल रहता है, कोनवाची इसमें चल नहीं सकता है, एक जग से दूसरे जग नहीं जा सकता है, और इसका पूरा सरीर जो होता है, छीदर यूगत होता है, छीदर यूगत क्यों होगा, क्योंकि कोशिका के बीच में गयप है इसम में हैं चीद्र होता है को बेए तो चीद्र के होता है κάν। ने को मेंा हिस तो उदारन में जैसा जीव आजायागे जैसे असपंज में साइकर नेख उता है युप लेक्टेज होता है तो आस पंज जीव जीव है थेखें समुद्री जीव पाने वाला मतलब जीव है चीस को असपन्ज ही नाम रगता है जैसे एक मीठा इसट वे सब्सक्राइब होता है और जीव से याया उस Atlantic ही। जैसे होता है और भी बहुत सारा जीव होता है जिसका खिलावना सब बना वेयर बना हुआ है, जैसे टेड़ी बियर बना हुआ है, तो सब क्या जानवर है, तो इसका बना गया है, तो उसे तरह ये ज़नतु एक है, athe a Laris उसी से मिलता जोलता या उसी को देखकर कि कुछ बनाया गया उससे मिलता जोलता तो उसको अस्पंजी कहते है जिसे मीठाई भी अस्पंज होता है तो खाने वाला है तो यहां पर जो अस्पंज लिखेंगे तो उन्हें सोचनाई कि मीठाई या लिख रहे हैं यह जीव को लि कोशिकाओं के बीच में गयाप होता बहुत ज्यादा इसलिए चीद्र यूगत होगा जैसे कि चीद्र में आपको दिख रहा हुआ यह पानिम पायाता है समुद्री जीवे समुद्री जीवे ठीक है कोजी घंट को में पॉरि फिरामिक और सिलेंट रेका यह कि जो होता है सिलेंटपर्ण वोग में जो जीव आते हैं तब उसका और इसमें अस्तारने रहता है तो रorm होता है उसका गुहा जो होता है खुला होता है ने उसका अंग खुला रहता है इसमें क्या तो जली जी वह और इसमें बाल यह ससन राचना निकला रहता है मुह उसका जहां पर मूह रहाता है उसमें बाल जैसे रोवा जैसे तरह से बड़ा सा संरचना बड़ा निकला हुआ रहता है एक्जामपल में आप देख सकते हैं हाइड्रा हाइड्रा होता है कोरा लेख होता है इसको मूंगा भी कहते हैं यह सब जल जीव है तो पोरी फेरा अर्सिलिंड्रेटा में ज्यादा फर्क नहीं है बस उसमें क्या है कि उसमें कोशी के अस्तर मने कोशी का वला जग था यह उत्तक इसमें उत्तक भी है बाकी दोनों पानिम रहता है ठीक है और मूं से बाल जीसा सनजना आपको दिखाए देगा है बाल जीसा गुच्चा गुच्चा यह दोग या इस तरह से गुच्चा गुच्चा जैखके चीतर में दिख रहा हो गाए ठीक है? उठक होई दिखते हैं यह उत्यों समुद्रिली जीओ है तीसरा होता है Choose pa worth पिलेटी हल मेंथीज यह क्रीमी इसमें आता है ठीक क्रीमी क्रीमी सुने होंगे देखे होंगे अब जो पढ़ेंगो वह सब आपको देखे होंगे है इससे पहले जो था उसमुदरी विट्टी विश्म को आपने देखे होंगे लेकिन यह यहां से जो जीव क्रीमी इसे शनरचना रहा हैं तिसली को फीता क्रीमी आता है फिता के मेरे अंदिर फिता चफटा रहता है यह पतला से यह जीव है पतला लंबा रहता है लेकिन उसका सारैसन पतला है न गोल नहीं रहता है पतला फिता यह सा है इसमें जो है एक मेंट पूंट यादर आधर किमा नर और जनानांग जनान एक ही जिव में उपस्तित होता है मन एक जीव उसे में नर जनानांग भी रहेगा मादा जनानांग भी रहेगा है भापी जैसे आंड़ी जीव जनतू में मदा अलग होती है अलग जीव हैं गहाई मनर अलग हैृसम लग काल लड़की अलग लेकिन इसमें दुल कि एक ही जीव में सब्सक्र में तो सबस्त्रेंब। सलगें प्रविस में क्रेमीं अगर प्रविस कर गया है बिमारी होता है स्काइब उससे से लीविवर फुलु को पड़ा है नाम है पर भी प्रकाइब भी अ है न क्रीमी है बलट फ्र टेप ओर महytes फीत क्रीमी यह सब आता है इस ग्रूप में ठेक है चाहँ ठाग में है हम् Haik 2-om Hallelujah development teach Thrown mental तो इसमें बेखिये यह भी क्रीमी आगा लेकिन इसमें गुल क्रीमी क्रीमी गोल गोल किरीमी इस में वो करीमी चपता वला किरीमी उस गुरूप में आता है और गोल का किरीमी जु relationships यह यह कंसे बिलवुड पूलो या लेवर बीमारी हो सकते है इस इस भी मिमारी होती है आता है या फलेरीया वता है हंसे यह ओल गोलकीभय शरीर सुच में जोटा ही नहें जोड़ इसमी माने दोनों तरफ से KőLE किदर मुंग इदर पूइच पताने चल लगा है वास्त्विक देहगुहा का अभाव वास्त्विक देहगुहा इसमें भी नहीं रहता है कुन किडिनी कुन हार्ट कुन हाथ पर ऐसा कुछ देहगुहा नहीं रहता सिधा लंबा सा रहता है जोग जैसा है न और इसका हो जागा एसकेरिस बुकेरिया जिसे डायरिया सब होता है डायरिया क्रीमी भी का सकते हैं और फलेरिया क्रीमी फलेरिया होता है डायरिया होता है तो यह में पॉइंट यह आल रखना चेप्टा वाला को पिलेंटी हेल मेंथीज में आगा अगोल वाला किरीमी जो है गोल का वाला वह एसकेले मेंधीज में आता है ठीक है तो यह छोटा-छोटा है ज्यादा बड़ा गुरूप नहीं इसलिए इसमें थोड़ा-थोड़ा ही पड़ाना है ज्यादा कुछ है नहीं एनी लीड़ एनी लीड़ धिरी देखिये जीव का जो है ना आकार या उसका सनरचना बढ़चे जा रहा है ठीक है एनी लीड़ा में केचवा सभाव जाएगा केचवा देखिये ना जोक्ती जोक केचवा और जोक सब आजागा इसमें जोक्ति जिसको बोलते हैं तो ये नम भूमी में कहां पर आता है नम भूमी ये नम भूमी में रहेगा और समुद्र में भी पाय जाता है जल वह समुद्र में भी आना नम भूमी जल और समुद्र में पाय जाता है ये कैसा वास्त्विक नंड तरफ अर्थ वर्ण इसमें एक तरफ राता है नर एक तरफ माधदा एक Department इसने जनन को नहां तो यह ये यह पंपर अध्य करती लिए डाल हरा रहता है यह तो कआ रहा है अपयर आबादी बढ़ा रहा है जो आखिनार सिर्डा बढांने के लिए जोंते हैं काम का दूसरे के पास जाने वी जवरतने है ठीक है एक ही शरीर में नर भी मादा भी और इसमें केचुवा में याद रखेगा केचुवा केचुवा में एक चीज देखे आठ गुद दील होता है केचुवा में केचुवा में आठ को दील होता है केचुवा का चीतर ओर्थीर देखे इधर समझारे करें आठ को दील होता है सूंचए चाहर गुद रहता है नर वला म मादा बला में चाहर दोनों सथे सथे है नहर मना सथे साथे साथ anymore मरता है दोनों साथ बन dato है सूंहें आधम आदमी के लिए के केचुआ के लिए हुए कि की चुआ हो सकता है कि के रहता हम जीएंग मरेंग साथंधेंग तो इसा थोगी होता है हम इसा कुछी को मशता होता है धिवास है तो आदमी में फिट करते हैं तात्मी मुझा ने होता है कि कोई जिए गातों धूर जाएगा वैसे तो गिलग फाम ही हम जी या मरें साथ है कुछ वैसे साथ ले हैं जोप्टी बनना परेगा गर साथे जीना मरना है तो केचुँवा बन जाई है तो साथे जीना मरना हो जाएगा तो यह केचुवा याद अखिए कि एननी लीद्टा है थोड़ा विक्सित जीव है वो सब छोटा-छोटा था उससे थोड़ा सब राई है केचुवा जोक इसमें आएगा कृण्ड यूग अचाई इसका सरीर होता है कृण्ड यूगत अदेख्टी देखें हुग सली के इसे कृण्ड यूगत होता है जो कि मतलब इस्प्रियन जैश सब नब हो जाएगी तोसका होगए चयों कर वा कि खाट शरीर कनदी तक होग है तो घर मुद्यावत में देख भी होंगे कि भी साइंस काल के बाइलोचिक बाएलों के में लोग पढ़ाने में देकतव होटे का किद्षी देखले है इंगलीज में देखता है कभी मचलियों कभी तरते होने नहीं देखता है तो लोग को समझेना बलादी कतु था कई सारा था का रहा था अब इसमें जितना पढ़ाए हैं सब कुछ आप देखें होंगे जैसे पलांट वलांग भी पढ़ाएं थे काई सब हो गया काई में कतना कि गीरवुक होंगा हैं और भी बहुत सारा कुछ-कुछ था नाम तो थो आजीब हैं नाम पता नहीं लेकिन देखें हैं सब हैं चीतर दिखाए थे आप देखें होंगे सब जितना वी पलांट में आया था गुरूप सभी गुरूप को लग है तो देखें हुए रात है इस तो मस्टर मेंनि ओम मजागुडा चाहिं था खल्क कुछ थोड़ा बहुत गलती हो गया तो देहाती मेधियों वहला इंक साइस लेके आ जाता है कि किसा भोल्य इस्टोरेंटों मना जागुडा था तो मस्टर रोइनौ लेकिन लोग जानता ने कि देहाती मेधियों वहला आपका साइंस अच्छा होगा अपने आज पास देखे वही सब साइंस है बाइलोजी खास करके ० और अर्क छाहरे थोड़ा साइंसे ऐं सिद्हा कि हा इंग्ली से पढ़ रहे हैं इंग्लीच में इनिस इंगलीच में डियॐतना इंहीं देखने के कोई सा है क्यांगी प्रिक्टेकली समझता है जो चीज को समझता है उत्सकुद्ध देखा भी है वो है ना इनिस मेडियम उला को नसीड नहीं देख लेगा तो तीसलिए घाबराना है कि हिंदी मेडियम में तो साइंस लेका कैसे पढ़ेंगे लिकत ने बस लेंगवेज का फार्क है ले इस अभी सब की पूरा डिटल समझ गाए तो एनि लिडा लिखा रहे तो इंगलिस लिखा हो रहे तक नहीं समझेगा है तो सब समझ में आगा भासा से कोई मतलब ने भासा अपना वीचार को आधान परदान के लिए परियोग करते हैं और कुछ हो नहीं है लेकिन भासा को अगर बहुत बड़ा चीज समझ लेता है माने अंग्रेजी जो जानता उसको बहुत बढ़का आदमी जने जानता हो उनपढ़ गाओ तो इसा कुलन बात में है इंगलिस बस एक भासा जैसे हिंदी भासा है नाकूरी भोचपूरी सब भासा है इंगलिस भासा है बस फ़रा क है कि वह इंटरनेशनल भासा है माने देश भी देश हर जेगा चलता है इसलिए तोड़ा ज्यादा आई जाते हैं तो घवराना नहीं हिंदी मेडिया में चीजों को समझे आप अच्छे मकाम पर पहुंश सकते हैं अगर अच्छे से प्रेटिकली समझते चलिए तो ठीक है कैचुवायां सब देखेँ ओंगे योग दंगे न कई से चलता है चूचा के भी देखेँ कंगयों मच्ली में मिसली मानने जाते होंगे टो बंशी में जतना बहती हैतना जीवें लांबा वाला उसको देख लिए उसमें ज़्यादा कुछ हाथ पर नहीं रहता है अपना पूरा सरीरे सुरी धरूजर होता है आप जो गुरूब देखेंगे इसमें कीडा मकोड़ा आएगा कीडा मतलब इसमें वैसा रेंग आइसा लंबाव लाजकेश टाइप का नहीं आएगा जैसे मख् सब बढ़ सुबारे का चर्करीट में अर्थो पोड़ाएं जनतु का सबसे बड़ा गृूप है इसमें लग भग 10 लाएख जीवाते हैं अर्थ हो दान कि फूच्ञान का है सबसे बढ़ा जगत कौन सा आता तो आर्थंपोडा है इनीमल जनतु जगत का सबसे बढ़ा ostr course provides क। nhहें तो और्थंपोड़ा आर्थंपोड़ा आशी परसेंट जरी से में आए चाहता है सबसे बड़ा जगत हैं इसका जो स्ंदृचना होता है कैसा इसका पाय को Luck he और हुआ कि अ मार्षी खंड़ जुड़े हुए होता है कि कंड़ खंड़ तो इन तुपर इस निवा complement यह में पूर्फ यह सब तो किड़ा कह रहे है तो extra ऌड़ उसका सीर वखतों और विभाजित रहते मतलब अलग रहता है में एक दमी पेड़नेश जूड़ए तो इसले मूड़ी रहता है उसके पड़न वक्छ यहां उलग पेट फीछ उदर जो पीछे साइड एसम लाट से जिसमा धिए यह मखी में देखिए पिछे साइड जो अंतिम में दिख रहा है वह उदर हो गियाद बीच में जहां से हाथ पाइर या पंख निकला हुआ रहता है वो वाला रहता है वक्च उस्टो आरप मूडी तो अलग रहे हैं ना सीर तो जितना वी कीडा मकडा उसम सब में आई समेशना चीटी में भी मख्य में मचर में भी सब मोह रहे हैं ना उदर पीछला वाल भाग बीजिवा वाल भाग जहां से पायर ओर या पंक निकला हुआ र तरह से यह मूडी वहलद खड़ अन्या स्थ पाइरोर निकला वह मोग करनाया अर्या-उदर होला है वmut आब prec secret before तेंगोति इसका श्रीर बना हुकु आ उह वह सोंगि अर्वर causal भाहेकांकाल भाहेकश संग भाहेकश मेंवेंड मैंरोडों करते ह्लिएक काल बाहेक उlling yn काईटीनन वहां है थोटाव है तो च्छोटा जीव है तो उसका हडी कहसे नरण रहाइगा हम लोग इसे कठोर हडी होजेंगे तो मख्छी मच्छर उसमें भी हडी होता है लेकिन बहुत मुलाइयम होता है मतल्ılar हम लोग का जब चामडा है उससे भी ज्यादा मुलाइयम लेकिन हडी होता है understand and छोटा है अब छोटा ही है तो उसी साब से उसका हडी का मजबूती भी होता है उसी की हिसाब से ना बड़े जीव के जSab alors हम लोग जैसा हर्डी का जो मजबूत आई होता है वह इसा मजबूत होता है कैंकाल फार स्कृष्ट लेकिन वह हड़ी होता है बाही कंगाल होता है इसका ठीक है खुला परीस अंचरन इसको एक्ठाए रहे खुला परिसंचरन परीसंचरन समझी चीज क्या है उसके लिए लिन नहीं न होता है ने को आ युम हुम मार देंगे तो पुरा सरीर से कई पुरह बलत जमा हुआ निकलता है लिए बैट यह मारते होगा इसात पचाग जाता है पूरह बलग हुला परिसंट रख्थ वाही का जो रख्थ नली हम लोग की से नौस भी चल ले देखे नौस दीख रहा है नस दिख रहा है, मोटका नस एक्ठ होता है, जिसे बलड आता है, पतला नस जिसे बलड जाता है, फिर वापस है, तो नस के माध्यम से हम लोग बलड जा रहा है, परिसंचन जो हो रहा है हम लोग का, जो बलड बलते हैं, नस के माध्यम से, नली के माध्यम से हो रहा है, लेकि तकीड़ा मकड़ी बिच्छू भी सिमा जागा कोक्रोज भी आ जागा है ना तो यह सारा चीज़ यहां फुद दिखाने के परियास कर रहे हैं इस सभी चीज़े आती है और्थो पोड़ा में तो अर्थो पोड़ा याद रिखेगा सबसे बड़ा जगत है सिर्वक्ष उदर सब्सक्राइब नाला नली नहीं होता है पाइप नहीं होता है अर्थो पोड़ा उसके बद क्या मुलास का है मुलासका सत्वा नंबर कोई भी नंबर नंबर मुलासका यही इए और समुद्र में रहने वाले शबसे बड़े गुरूब तो ये उसके बाद सेकेंड लार्जिस्ट है है ना लगभग 90 हजार जाती है इसमें आती है सरीर इसका मुलायम होता है दुवी पार्श सम्मीत होता है दोनों तरह सम्मीत होता है सम्मीत बराबर है शरीर, सीर, उदर वो पाद में विभाजित होता है, सीर, सामने, उदर और पाद में विभाजित होता है, पाद में पैर में, तो उदर, सरीर, उदर, पेट और पैर, इसमें विभाजित होता है, इसका अंग, इसका जो बाह ये भाग होता है, केल्सियम का खोल से बना होता है, केलशियम से मना होता है केलσιयम रहे बाहरे भाग इसमें आ जाएगा कुसिप खूंगा οक्तोपस काइटीन तो समुद्र व्ला राने वाला जलेजीव है शमुद्र में राने वाला सबसे बड़ा गुरूप मुलास्का जती होंगे इसलिए कटोर होता है कनकाल उसका भी कठोर हुता है संख वह भी समुद्री जीव उसका भी बाहर कंकाल से बजाता है उसका अंदर का सम्मूख खतम हो जाता है तो कंकाल लगाता जो बजाते हैं तो कंकाल उसका मजबूत है केल्सियू का बना हुआ है तो कठोर कंकाल रहता इस तरह से कठोर कंकाल है ना एकाईनो डर्मेटा देख लेते हैं जल्दी से ये भी समुद्री जीव है कैसा जीव भाबुत ये भी समुद्री जीव है समुद्र में रहने वाले जीव है एकाईनो डर्मेटा शरीर तारे की तरह गोल होता है या लंबा होता है तारा की जैसा लंबा रहता है या लंबा रहता है इसटार और पस दितखेऊंगे ठेक है तो है क्केल्षियम क्वाज्थ का्थार में च्शल्वासोम करें फ अल् Engagement और शरीर अखंडित वुर्ण और हमनी यानते यहां इसका घाल लब योगे टॉट डाता है और खंडित होता है ठीक है खंडित मने मूड अलग हम लगता है उस तरह इसका खंडित नहीं होता है ठीक है एक ही में सलम लेट कौन का है कुछ पता नहीं चलता है और लिंग इसका भी अलग-अलग यानि मादा अलग जनल मादा अलग और नर अलग होता है ठीक है एक्जामप भूब होसकता है बाहर में कनाटा य0 थोड़ा-फोड़ा होता है काय। रहे हो गौनाटा केलिस्यूम का बनावता है इसलिए मजबूत होगा है केलिसियूम जहां भी नह проблем कठोर होता है उसके बाद सब्सक्राइगा अब देखी जीव कभी कासो हूँ रहा है city car data में हम लोग आ जाएंगे जटना जीव चोटा चोटा जीव था उसर पढ़ गने हैं पढ़ लिए अब कालडेटा में बड़ा बड़ा जिए और हम लोग इंसान विंशन किस क्यार le responsible काल डटा में तिसमें अब क्या जाया का रेटता में के एक आंतर आजागा इसमें जो इसकी अब जणतू पनेंगे जितना है उसमें एक बहुत बड़ा अंतर आजाएगा या उसमें रेड की हड़ी पाए है इस से पाले जतना भी देख्या उसमें रेड का हड़ी नहीं था रेड का हड़ी वला अपनाने थोड़ा विक्सित जन्तु में हांगा रेड का हड़ी होता है तो कारडेटा का में जतना पढ़ेंगों सम्में रेड का हड़ी पाए जाएगा औ और पूँच रहेगा पूँच पूँच जीवन के किसी आवस्था में यह किसी आवस्था में लिख रहे हैं इसके उपर भी कुछ बात है इसलिए जीवन की किसी आवस्था में पूच रहे हैं लेकिन किसी आवस्था में जीवन के किसी आवस्था में उसको पूच जरूर रह तो देखिए इंसान भी इसमें आता है इंसान का भी पूच होता है लेखिन वो पूच बोले किसी आवस्था में रहा सकता है फोरून अवस्ताम रहता यहां तो पूछ भी रहता है जब को डिना और फिर सतस्क्राइब कुछेनी सब में देखेंगे कि जी दिन सक है तो शुरू चिपकली जैसे सनरचना बनता है तो सब पूछ भी है तो पूछ रहता है जीवन के कुछ अवस्था में किसी अवस्था में पूछ रहता है फिर वह जब बच्चे का पूरा विकास हो जाता है तो धिरे-धिरे पूछ खतम हो जाता है तो इसलिए लिख दिए लुकाते हैं하는데 करता है na confirmate मैं पुछ नहीं मैं फूर्वा कर देखे इन्साने फ्रूप थोड़ा-थोड़ा मेंदब का वै지는 है उस्त têmला हो घांग के अब Lifkąसरा सुरवात में मचली टैप कर रहता है मिन्डव मचली टैप का बेंदूरा लुक आते हैं हम लोग उसको आप लूग कहते ही झाहिं कि पहले जाते हैं मचली उचली पकड़ने जाते हैं अधियोदी में इब बन डुल्वा को पकड के लिए आते तो मचली को अके हैं तो इब मचली जैसा सुरू सन्राथ ना रतना पूंच भी राता है इसका फिर वह धिली धिली जब विक्शित वता इसको टेड़ पोल गाते हैं इब पोल टेड़ पोल टेड़ पोल तो मेंधा का शुरुवाती अवस्था को टेड़ पोल काते लारवाचर पो टेड़ पोल बनता जो मच्री जैसे कि छोर का मच्री जैसा तो यही विक्षित करके होता है उसके बाद फिर यह मेंदख का रूप ले लेता है तो उसमीं पूँछ ने दिखता है जो मेंदख बड़ावल लेकिन टेड़ पूँछ रहता है तो वहिसे ही इंसान का भी शुरुवात में ग्रुण स्था में रहता है विक्सित होने के बाद खतम हो जाता है तो पूँच कर इसक किस्य जिए अस्था में होगा भले नहीं दिखाई देगा लेकिन वह किस्य तामों उसमें पूच रहता है आनसे कारडेट ने कारड़ ठाट हैं मेर अगध bak obviamente मेर व्रक्षार्ज क्या है तो मेर को मैंछ यह हैं कि युद सो कुछ ़िस से कोई भी चीज चुछ होता है चो कुछ लगता तो उसी दूबर मस्टिक सती है तो पहुछता है यानि मस्तिक्स यानि दिमाग हमारा जो भी काम करते हैं उसको कंट्रोल को दिमाग का अंदर मस्तिक्स का तंत्री का तंत्र है वो कंट्रोल कर रहा है लेकिन कभी कभी दिमाग अगर कहीं बीजी है तो फिर उसका कंट्रोल का काम रीड का हड़ी का अंदर मेरूरज जो है वो क आते हैं यह हाथ हो चुब यह करेंट लग जाता ते लिए जटका से जो जटका से काम करते हैं उसको काम मेरू रज्जू दुबरा हुआ है ठीक है यह कोई आका ड्राद यह जो हमें पाहा रहे हैं अभी कतना 12 बज़ रहा अब कुणों अगर खिड की किसे हो लग के हो कर अब इसी बिर्णाप्त हो लें 12 बज रहा है 12 बजने में दोस मिंट बाकी है अब इसे हम चुब चाप पढ़ा रहे हैं अचानक से कोई अगर खीन की को खोलेगा और अचानक चीला आदेगा थंडर जाएंगे रम चौंक जाएंगे ती चौंकने वाला मेरू रजू रजू को लोगत नहीं आए तक आगे बढ़ जाते हैं कारडेटा में बहुत सरा और भी गुरूप आएगा उसब को देख लेते हैं थेक है तो हम जो है फाइलम कारडेटा इसको दू भागू में बाटा गया है एक ठोप बोलते हैं प्रोटो कारडेटा यहां पे एग्जाम्पल किसमें बहुत सारा जन्तु आगा जाएगा तो उसको फिर से डिवाइद करें size of الخ अग182 भाहं सर devotion भागतेंगे तब फिर उसमें पर लीखें कोन च्व tobacco में Wonder थे तो प्रोटो-कार्प रेता को प्रोटोकार्टा में किरीमी के तरह समुदरी जीव आता है की मिजो पढ़े तो उसी की जैसे इसमें आता है के डैप का समुदरी जीव समुद्रीजी लेकिन इसमें रीड का हड़ी होगा, खाईक उसी के अंडर पढ रहे है, ठेक है, स्वसन्गील से दुवार होता है, इसका भी लिंग अलग अलग होता है, जीवन की अवस्था में नौटो कार्ड में उपस्थी थी, जीवन की अवस्था में नोटो कार्ड की उपस्तिती और जीवन की इसे अवस्था में पूंच भी आ देखना है सबसे पहले इसमें आ जाता है मतस्य वर्ग पढ़े ना इसको वर्ग कहेंगे मतस्य वर्ग मतस्य वर्ग ठेक है पीसेस कहते हैं मतस्य वर्ग देखें मतस्य वर्ग मचली वला वर्ग है मतस्य मने मचली समझ वाता है तो चोकला रहता है जिसको खटोड़ा करके तब ना देता है या अपने से भी बनाते हैं उसको छोड़ा लेते हैं उसके बाद उसको बनाते हैं सकते जो भी खाते हैं तो मतष्य में जो है मचली में कवजश होता है उसका सरीड मैं कवजश यूग्ध होता है ति को चोड़ाते है ठिrão को समीधी मनें बराबर सरीर होता है धर दर धाँ पशकल नहें रहता है हीर shoe और यह ठंड़ा he تمड़ा जन्तु है जन्तु है यह नप देखे जन्तू को दू přाहर में खून चल्वकलMY खून के मढता गिया付 को सीत रग्ति ये जंतू कहते है रेक्ट को ऊसन रग्ती जंतू ठंडा कुन यानि सीत रग्ति एथांडा कुन इसका उता है तो देखवे की हैं यहत जाता है आइसमें सम्झाने की देवरत नहें चीतरुतर भाईद देखिए लिजेकाट डॉक्तर उभाईचार दूसरा मात वहाज़ार मैंने जू पानी और जल on theaconand जसें पानी और जमीन मीटी में दोन वह रहता है ठीक है पानी ओर भूमी में जमीन में दोनों रहता है तुसकी वहाज़ार घूम और जमीन वह द मैं ली जमीनों में कुछ गरंथी मतलब समझ में आता है ना जह हम लोग का मुलार गरंथी हां लार गरंथी होता है ना जिसे लार निकलता है तो उसे तरह से गरंथी उन लोग का भी जो निकलता है कुछ लार और जो भी है वो तव चाम उन लोग के चम्णा बाहरे होता है ठेक है हैं सीतर अधीर होता है मतंतल भायी ठंड़ा रब्ती होता है सीत रब्ती जी ध्य Europa ठंड़ाहिसस का छून होता है हिस्धो हिर्दय में तीन कोश्टक होता है तीन चेंबर इसका हेस्धों में पी मत्श्य मत्प्र थे को पानी में अंडे देता है ना पानी में अंडा देता है तो यह सब पता ही है उभाइचार कोई देखे उभाइचार के बाद सरीश्रीव देखे है कि उभी सडिश्रीव सडेश्रीव मनें रेप्टाइ lager रेंगने वाल रेंगने रेंगने वाला अधिकान के अधिक यह सो छो ने वला रहता है वह तो जमिन में रहता है ना माने ठल्य सَّरीर پर सल्क होता है सल्क मतलब एक कभरींग होता है जैसे सांप गशार होता है तो ससे जो जह रहता है ये भी शीट, रुधीर होता है, ठंधा खूं इसमें भी होता है, घेरदै तृकोष्ट लेकिन मगरमंच का, हेरदै मगरमंच का तृकोष्ट, मनूने तीन कोषटक होता है और बाकी बाद में चार कोश्टक, ठेक needed? शरीस्रीप में .साप कच्छुबा छिपकली मलगरमच आदी ये सब आते हैं सरीस्रीप में साप आएगा, कच्छgoing आएगा, छिपकली-आएगा, मलगरमच आएगा भीशतनी ही तो जानी क्या को मेरा चल करेंगे सिपनेरेगेफ सेंसे बन जा र्यक्रकें का धिलता खिश्मरत आई क्या पूरा टज़तिक रुज्मरु मेРा बाजय सेंसे लीका ही 1 के test के आध मतलें सत्राकोच सिपनेरेफ और एफ मेरे अपनेर का था अब इतने हैं लेकिन डाइनासवर्श देखने से लगता है कि रेप्टाइल में अग्रा सरी शृव में यह मतल लेकिन उसको भी सरी श्रीप में रखा गया है कि वह लोग चलते के शैद्टें एक परेशा फिर ऐसा फिर ऐसा इसा मतलब इधर का भार फिर इधर की इस तरह से चलता तो उस तरह से चलता है वह सब सरीश्रीप मियाता है ठीक भाळी उसका पाईर है पर समत्लब नहींै है तो कंचवत्या सब정ते के लिट टेटेएगा है गिर सब हाज चालै जीये हो गया ससको आगे देखते हैं तो पक्षिस सब कहें। अगला क्या होगा पक्षी वर्ग पक्षी मनें समझ माता है पक्षी या एविस कहते हैं एविस वर्ग इसको एविस ग्रूप पक्षी वर्ग पक्षी मनें वही उडिने वाला वही नहीं होगा तो पक्षी जो होता है गर्म खुन होता है इसमें गर्म खुन होता है गर्म खु भलता है सरेर में पंक आता है हैं ससरी और पर यह सब बवाजित होता है अग्र पाथ पांक data अगर पां फोट आ यानि आगे वला ऑग्र पार जैसे रहाता है जो पनक बाद बन जाता है समय के साथ है न आगे वाला नर और मादा इसमें अलग अलग होता है जिसलिए उसका हड़ी खोखला होता है जिसे की पानी में भींगता क्योंकि पानी उसका पंख में मुम जैसा कुछ रहता है तेली चीज जो कि पानी को अंदर परवेश नेखर ने देता है ठीक है तिये सब याद रखेगा अब आभेल तो यह तो हो गया पक्छी जगत भी हो गया अब मेन देखते हैं जो हम लोग आते हैं लेकिन अभी तक हम ल सबसे बड़ा वर्ग में सबसे बड़ा अस्तंधारी है अस्तंधारी नाम से है कि उसमें अस्थन पाएग़, अपने बच्चे को अस्थन दूध पिलाएगा, और इसका सरीर कैसा होता है, इसका सरीर बाल यूगत होता है, हाग गर्म रूधिर वला, यानि गर्म खुन हम लोग गर्म खुन वला है, सम तापी, टाप सम रहता है, जैसे 37 डिगर हम का है, 37 यह सब में बाल्यक्त होता है, गर्म रूदिर यह गर्म खुनवाले हैं, संतापी जन्तु है, अस्तन करंती बाहेकर्ण उपस्तित, बाहेकर्ण मने कान बाहर में उपस्तित है, कान बहरनुस नosis को बनने बच्चे को जन्म देते हैं हीदायपेल पर चार कोष्ट होता है मने दिल में चार सासन काचिश फ्यफडा दवरा करते हैं तेक है माप दुवरा सीशू का देखवाल भी होता इlt तो उमीद समझ माया अस्तंधारी क्या है देखी रहें अस्तंधारी घीरन अचा ये भी आता है अस्तंधारी में कुण कबल तो उसको चमगादर है ना चमगादर सेर डोल्फिन मचली भी अस्तंधारी माता है टोल्फिन को मचली न ही डोल्फिन मचली बहुत को ये लडकी बहुत लगता होगा तो लड़का है कि लड़की मेल हो या फिमल हो सब अस्तन धारी माता है क्योंकि सब में अस्तन होता है ये अलग बात है कि अस्तन लड़कियों का विक्सित होता है लड़कों का नहीं होता है क्योंकि उन लोगों में लड़कियों में अस्तन गरंथी पाजाता है जिसके कारून उस सब अस्तंधारी सब इस पर आपने बच्चे को जन्म देता है जो माबाप अपने बच्चे के देखवाल रखता है तो ये अस्तंधारी की खासियत है अच्छा आस्तंधारिम भी तीन तरह क्या आता है एक होता है परोटो ठेरिया लेकिन इसमें भी एक गुरुप आता है परोटो ठेरिया जिसमें वे अंडा देता है अंडे से फिर उसका शीसु बच्चे का जन्म होता है इसमें पिलेटिप्स नामक एक जन्तु है पिलेटिप्स जो समुद्र में पाया जाता है जो अंडा देता है तब फिर अंडा से बच्चा होता है उसको दूद पिलाता है फिर एक होटा मेटा थेरिया आता है मेटा थेरिया जो अविक्सित सिसु देता है मेटा थेरिया एक गुरुपा थाइसे में जो अविक्सित यानि पूरी तरह से विक्सित सिसु ने देता है जैसे हम लोग इंसान मानों का जो सिसु होता है बच्चा जो जन्म लेता है तो पूरे हो तरह से विक्सित होता है गाय जिसका बच्चा होता है वो विक्सित प्वादा होता है जैसा बच्चा पढ़ा होता है दो पूरनी्य तरह से विक्सित सिसू पाइदा होता है लेकिन एक गुरुप ऐसा भी है, कुछ जीव ऐसे भी है, जिसमें पूर्ण विक्सित बच्चा पाइदा नहीं होता है, पाइदा होने के बाद उसमें हाथ और पाइर का विकास होता है, या कुछ आखोक का विकास होता है, तो उसको कहते हैं मेटा थेरिया, मेटा थेरिया, सबस्क्रांद करें और समय और अट चैनल को साजीत Likewise होगे भिए और गृप्वर तर यूझा रखता है नुक्सान होंग्सान होud और सत्र बचाने के लिए दूस्मनों से बचाने के लिए सब्सक्राइब 3 जरते लेख फूर एक और गुरूप होता है यू थेरिया जो अपने विक्सित बच्चे को जन्म देता है तो यू थेरिया में देखा जायता है ओरीजनल में हम लोग आएंगे जो पूरू विक्सित बच्चा को जन्म देता है ठेक है तो अगर अस्तन धारी का अंदर घुसेंगे तो यू थेरि जरूर किज़ेगा, तो मिलते हैं, next video में, next chapter ले करके, अब biology कहतम हो गया है, अब physics स्टार्ट करेंगा है, chemistry और biology दोनों समाप्त हो गया, अब physics स्टार्ट करेंगे, तो में अगले वीडियो में physics करके.